So hello everyone, welcome back to my YouTube channel, myself Arnav. यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं maharaja surajmal institute of technology की। यार ये तुम्हारा एक IPU का टॉप कॉलेजेस में आता है और ये दिल्ली का एक काफ़ी अच्छा कॉलेज है, ठीक है। IPU के मतलब यूएसआईसीटी मेट उनके बाद ये कॉलेज आता है। तो इनके आज सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, कट ऑफ, इंफ्रास्ट्रक्चर, फीस और भी जो अंदर पूरा सारा मतलब क्या क्या placements है और हर चीज़ इस कॉलेज के बारे में आज हम कवर करने वाले हैं। तो make sure you subscribe to the channel. Start करते हैं बिना किसी देरी के। सो यार अगर मैं पहली चीज़ में बताऊं तो इसके अगर मैं मोड ऑफ Admission की बात करूं तो ये तुम्हारा jee मेन के थ्रू ही होता है, बट तुम्हें एक अलग से IPU की counselling भरनी पड़ती है इसमें Admission लेने के लिए। तो बेसिकली jee मेन के स्कोर्स को ही ये कंसिडर करेंगे, बट इनकी कट ऑफ अलग निकलती है। जैसे जो तुम्हारी जोसा की counselling होती है उसके अंदर इंक्लूडेड ये नहीं होता, और जो जैक की होती है उसमें नहीं होता। IPU की अलग से counselling होती है, उसका तुम्हें अलग से भरना पड़ेगा और उसके अंदर फिर तुम्हें इस कॉलेज में Admission मिल जाएगा। अगला अगर मैं टॉपिक में बात बताऊं तो ये कौन से कौन से कोर्सेज ऑफर करता है। तो यार फिलहाल ये computer science engineering, computer science engineering shift two, electronics engineering, electronics communication engineering, फिर shift two, information technology, information technology shift two और ठीक है। अगले अगर हम बात करें तो सीट मैट्रिक्स की, तो यार कुछ साल तक पहले यहाँ पे 180 सीट थी for the first shift of computer science engineering. अगर मैं बात करूँ ईसी की तो वो 120 थी, अगर मैं बात करूँ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तो वो 120 थी, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की 60 थी, ठीक है। और सेकंड शिफ्ट की तुम्हें यहाँ दिख रही होगी। बाकी अगर कोई भी सीट में चेंजेस हुआ होगा कल पिछले साल के हिसाब से तो वो यहाँ पे तुम्हें अवेलेबल होगा। अगले टॉपिक पे बात करता है वो है कट ऑफ। तो कट ऑफ यहाँ पे तुम देख सकते हो कि इसमें अगर तुम्हें कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग चाहिए तो अप्रॉक्सीमेटली 64,000 रैंक तक तुम्हें लाने पड़ेंगे फॉर अगर तुम दिल्ली के हो। अगर तुम आउटसाइड दिल्ली के हो तो 41,000, 41,000 तुम्हारी होगी 96 परसेंटाइल और 64,000 होगी तुम्हारी 94 परसेंटाइल, 93 94। तो यार अगर तुम्हें सीएससी लेने का मन है बट तुम्हें किसी अच्छे कॉलेज जैसे डीटीयू, एनएसयूटी या फिर कोई आईआईटी वगैरह में सीएससी नहीं मिल रही तो तुम इस कॉलेज को कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि ये भी IPU का एक टॉप कैंपस है और ब्रांच वर्सेस कॉलेजेस में ब्रांच में प्रेफर कर सकते हो। अगली अगर मैं बात करूँ placement की तो हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे 30 लाख था, बट पिछले साल यहाँ का हाईएस्ट पैकेज 1.6 करोड़ जा चुका है। यस, ऑफ कैंपस ही होगा ऑब्वियसली, अमेज़न के थ्रू, आई गेस आयरलैंड या वॉर्सो कहीं में था, ठीक है। अगर मैं बात करूँ बाय 2021 तक का तो वो था 55 लाख बाय गूगल, ठीक है। एवरेज पैकेज है 5 से 6 लाख रहता है। क्यों? क्योंकि काफ़ी सारी ब्रांचेस है, काफ़ी सारे बच्चे हैं, बट हाँ तुम्हें यहाँ पे क्राउड अच्छा मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि सारे लोग jee के थ्रू ही आते हैं, थोड़े बहुत होते हैं जो कोटा वगैरह के थ्रू आते हैं, बट मेनली jee के थ्रू ही आते हैं, ठीक है। तो काफ़ी एक अच्छा क्राउड मिलेगा तुम्हें वहाँ पे।
और अगर तुम्हें counselling से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो Collegeadmission.com करके वेबसाइट है, उनका तुम्हें नंबर यहाँ पे दिख रहा होगा, लोगो दिख रहा होगा, ठीक है, उनको तुम कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। और बाकी जो सारी डिटेल्स है वो डिस्क्रिप्शन लिंक में है, तुम जाके देख सकते हो। कोई भी counselling रिलेटेड अगर तुम्हें दिक्कत है कि यहाँ पे कोई और मोड ऑफ Admission होता है या फिर क्या क्या मोड ऑफ Admission होता है या इनका कोई अलग पेपर होता है, ऐसा कुछ भी तुम्हें डाउट है तो तुम यहाँ पूछ सकते हो। और सबसे अच्छी बात है कि ये फ्री counselling है एकदम, तो तुम जाके इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाओ। अगली अगर मैं बात करूं तो 1100 ऑफर यहाँ पे हुए थे, मतलब, अ, मास्टर ट्यूटर काफ़ी आते हैं, तो 1100 ऑफर्स यहाँ पे मतलब मिले थे बच्चों को और 700 स्टूडेंट्स अप्रॉक्सीमेटली प्लेस हुए थे, जिनकी एवरेज मैंने तो बता दी है वो अप्रॉक्स 4 एल पी थी 700 स्टूडेंट्स को अगर हम कंसिडर करें। 8 प्लस पॉइंटर अगर तुम रखते हो तो सेफेस्ट है यहाँ पे। और इंटर्नशिप्स प्रोवाइडेड होती है पीपीओ, ठीक है, मतलब इंटर्नशिप ऑन कैंपस तो इतनी कमी होगी बट स्टिल जो बच्चे कैंपस में कर रहे हैं अगर वो कर सकते हैं तो तुम भी कर ही सकते हो ऑफ कैंपस, ठीक है। बाकी थोड़ी बहुत कंपनियों के नाम तुम्हें यहाँ दिख रहे होंगे जो जो आई थी। इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर मैं बात बताऊं तो 8 एकड़ बड़ा ये कॉलेज है, काफ़ी एक अच्छा कॉलेज है। 8 एकड़ में काफ़ी चीज़ें कवर हो जाती है, ठीक है। Classes, lab, library spacious and well maintained है, ठीक है। वाईफाई इनेबल्ड कैंपस है। दूसरी बात फैकल्टी थ्री को तुम्हें थोड़ी थोड़ी ओके ओके देखने को मिलेगी और ये ज़्यादा घर टीयर 3 कॉलेजेस का होता ही है कि फैकल्टी तुम्हें ओके ओके देखने को मिलती है, इतनी अच्छे प्रोमिनेंट लेवल की फैकल्टी नहीं मिलती, बट भाई कॉलेज में पढ़ना किसको है, ठीक है। अब स्पोर्ट्स में cricket, football, badminton, table tennis, volleyball, basketball, ये सारी चीज़ें हैं। Canteens, ATM, medical facilities campus के अंदर अवेलेबल है, जो ये सारी बेसिक फैसिलिटीज़ होती है। फीस की अगर मैं बात करूँ तो तुम्हें यहाँ पे दिख रही होगी, ये अपडेटेड फीस है। अगर मैं पहले की बताऊँ तो वो थी 1,35,000 पर ईयर, जिसमें से 5,000 पर ईयर थी कैश एंड मनी या फिर रिफंडेबल होती है वो, ठीक है। हॉस्टल की अगर मैं फीस बताऊँ तो वो है अगर तुम 2 सीटर लेते हो तो 51,000 और 66,000 है फॉर 1 सीटर, मतलब एक बंदे का पर रूम, ठीक है। और मेस चार्जेस अलग से इसमें इंक्लूडेड नहीं है, तो I would say considered a PG instead of a hostel. Hostel की अगर मैं थोड़ी तुम्हें और डिटेल्स बता दूं तो 200 बॉयज़ है, 100 गर्ल्स की कैपेबिलिटी है। Bed, table, chair, book shelf, cupboard available है हर रूम में। और बात करें तो rooms are not that spacious, मतलब हाँ रहने लायक मिलेगा। और हॉस्टल किसी भी कॉलेज के इतने अच्छे नहीं होते, और ये तो वैसे भी काफ़ी मतलब प्राइवेट कॉलेज और 8 एकड़ का कैंपस है, तो I would consider you to have a PG instead of an hostel. और मैं बताऊँ तो कॉमन वॉशरूम है, सिंगल डबल शेयरिंग रूम है, इंटरनेट फैसिलिटी है, mess food is okay okay जो हर इंजीनियरिंग कॉलेज का होता ही है। और कर्फ्यू टाइम 10 पी एम है, आई डोंट थिंक सो इतना फॉलो होता होगा, बट हाँ ठीक है। बाकी यहाँ तो मैं उनके कल्चरल फेस्ट और ये सारी चीज़ें दिख रही होगी, जो सारे एनुअल फेस्ट होते हैं, थोड़ी बहुत सोसाइटीज़ भी डाल दिए मैंने, वो तुम देख सकते हो, यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। एक और सबसे अच्छा इस कॉलेज का पॉइंट तो 75% अटेंडेंस है, वो इतना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मतलब हाँ मैंडेटरी बोलते हैं बट ठीक है, अगर तुम थोड़ी बहुत क्लासेस ले रहे हो, लैब्स वगैरह सारी ले रहे हो, 50% तक भी तुम्हारी अटेंडेंस है, तब भी काफ़ी चिल सीट रहता है। ये हर IPU के कॉलेज में तुम्हें मिल जाएगा। एक आधा कॉलेज होगा इसमें थोड़ी स्ट्रिक्टनेस ज़्यादा होगी, बट येस ऐसी डी टी वगैरह में भी थोड़ी स्ट्रिक्टनेस कम होती है, बट एन एस यू टी में थोड़ी बढ़ जाती है, तो जस्ट अ नॉलेज।
अगर तो यार यही था आज की वीडियो में। बाकी थोड़ी बहुत चीज़ें अगर मैं और बता दूँ इस कॉलेज के बारे में तो यार ये IPU का टॉप कैंपस है। अगर तुम्हें महाराजा अग्रसेन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में ईसी तक मिल रही है तो यहाँ पे तुम्हें IT, CSE इन सारी ब्रांचेस मिलने के चांसेस है। तो अगर तुम एक ऐसे बंदे हो जिन्हें कि यार सीएसई ही करनी है, मुझे सीएसई ही पढ़नी थी, तो तुम इस कॉलेज को काफ़ी प्रोमिनेंटली ऊपर रख सकते हो। अगर तुम्हें यहाँ सीएसई मिल रही है तो तुम्हें अप्रॉक्सीमेटली डीटीयू में, अगर मैं एक से एक साल पहले की कट ऑफ के बारे में थोड़ी थोड़ी बात करूँ तो मैकेनिकल से नीचे वाली दो तीन ब्रांचेस मिल जाएगी। बट अगर तुम्हें ये है कि तुम्हें कैंपस अच्छा रखना है तो तुम डीटीयू को कंसिडर कर सकते हो। Otherwise this would be a very best option according to me, because I would always prefer branch over the college. यार ये तो मतलब सबको ही पता है मेरा, ठीक है। सो मेक श्योर अपने हिसाब से पूरा डिसीजन लेना। कोई भी डाउट हो तो मुझसे पूछ लेना। बाकी नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने counselling का डिटेल सारी डाल रखी है, तो वो वापसी नंबर और लोगो दिख रहा होगा स्क्रीन पे, ठीक है। तो Getcollegeadmission.com कर कर है, वहाँ पे तुम जाके सारी चीज़ें कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि वो फ्री counselling है, ठीक है, तो पूरा पूरा फायदा उठाओ। सो यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। Make sure you subscribe to the channel और नीचे कमेंट्स में बताओ अगला कॉलेज रिव्यू किस पे चाहिए या कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो उस पर वीडियो तैयार हो जाएगी। मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Subscribe to the channel और नीचे कमेंट्स में बताओ अगला कॉलेज रिव्यू किस पे चाहिए।